और आज मैं ये विश्वास के साथ कह सकता हूँ प्यूक्य मैं ट्रांस्पोर्ट मंत्री हूँ तो मेरे पास ही अभी अभी अटोमबाइल और बाके सब बाते हैं तो मैं अधिकल तुरुप से ये कह सकता हूँ कि हिंदुस्तान की तस्वीर में ये जो 16 लाक करोड का इंपोर् श्रीज गाओं में इतनी बनेगी कि गाओ गरीब मजदूर और किसान संब्रुद्ध और संपन्न बनेंगे अब 2004 में हम शुगर फैक्टरी में मॉलाइसस आता है 4% सी मॉलाइसस के ते उससे इथेनॉल बनाते थे इथेनॉल है और और 95.5 डिग्री का प्यूरिटी का अलको से इथेनॉल बनना शुरू हुआ फिर शुगर के जूस से इथेनॉल बनना शुरू हुआ उत्तर पदेश में चैक पस्चे मी होगा पूर्वी उत्तर पदेश होगा पूरा गन्ना है उत्तर पदेश की रूरल एकोनमी गन्ने पर डिपेंड है कि कुशी नगर के आप बात क अधर भी गन्न ही है और इसलिए गन्ना उत्पादक किसान इथेनॉल बना सकता है और इसलिए अभी इथेनॉल हमने पेट्रोल में हम अभी 10% डाल रहे हैं यह कम से कम 20% डालने का दिरने अपर इथेनॉल यह उपलब्द नहीं है मैं शेहनवाज हुसेंजी को बहुत-बहुत धनेवाद दोंगा कि बिहार के मंतरी बनने के बाद उन्हों ने इस बात को बहुत अच्छी तरीके से उठाया और बिहार में उन्होंने इथेनॉल के प्रोलक्षन की श沒事 जब भी भी अजाता हूं बीज़ेपी का अध्यक्ष्ता तब वह से मैं बोलता हूं हमारे देश की एक समझ से है कि out of box ideas को कोई जल्दी accept करने के लिए तेहार नहीं होता है और इस सभाविक है मैं एक दिन खाना का रहा तो मेरे पत्नी को मैं पत्नी ने मुझे पूछा कि आप बोलते हो मैंने सुना है कि आप पानी से हड्रोजन निकलेगा हड्रोजन पे गाड़ी चलेगी तो आपके बातों पर तो मेरा ही विश्वास नहीं है तो लोगों का कैसे बेटेगा तो मैंने तुरंत टुवैटो इंडिया के चेर्मन विकरम किरलोशकर को फोन किया और मैंने कहा कि ये गाड़ी हड्रोजन पे चलने वाली मुसे चाहिए बोले मैंने बला वो मैं सब कानुन में बराबर करना मुझे गाड़ी पर जाई उसके और उसका नाम है का नाम है मिराई मिराई में जापानी में मिराई नाम है हिंदी में उसका नाम है भविश्या और वह गाड़ी जो है वह मैंने लाई ये मेरे पास है अभी और वह हैड्रोजन पे चलती है है हड्रोजन ती के लिए बहुत बजबुत विशे हैं ग्रीन हैड्रोजन जो पानी से अड्रोजन निकलता है जो बायोमास से निकलता है जो और गैनिक वेस्ट और कच्रे से निकलता है जो वेस्ट से निकलता है और गैनिक वेस्ट से उसको कहते हैं ग्रीन हैड्रोजन ब्राउन हैड्रोजन होता है वो पेट्रोलियम से निकलता है और ब्लाक हैड्रोजन कोईले से निकलता है और हैड्रोजन is a fuel for the future हवाई जाज चलेंगे रेलवे चलेगी गाड़ी चलेगी ट्रक चलेगी बस चलेगी ट्रैक्टर चलेगी और मेरा सपना है कि एक डॉलर पर केजी हड्रोजन आना चाहिए तो एक डॉलर एन्हें 80 रूपए पकड़ लो तो उसमें साड़े चार सो किलिमेटर चलेगी गड़े अब हैड्रोजन बनाना इतना आसान है कि आप में से बहुत से लोग साइंस के विद्यार्थी होंगे अपने गाव में मेरी कलपना है कि किसान एक गुड़वन बना ले बढ़ा फ्रूट वेजिडेबल के लिए स्टोरेज चेहिए कोल स्टोरेज प्री कुलिंग प्लाइन अनाज रखने के लिए चेह उपर स्टोर लगाए तो सेवंटी परसेंट प्रावर ग्रीन हड्रोजन में पावर है और वो जो पावर आएगी उसके उपर मैं तो म्यूसिपल कारपरोश्वन नगर परिशद में कह रहा हूं मैंने एक साथ साल पहले इश्यश्वी प्रयोग किया मेरे शहर में मैं नागपूर से हूँ टॉयलेट का जो पानी होता है गंदा पानी सिवेज वाटर वो शुद्ध करके महाराष्ट सरकार को हम बेच रहे हैं आप इमेजन कर सकते हैं को कितने पैसे मिल रहे साल के हैं टॉयलेट का पानी बेचकर हमको सवा तीन सो करोड रुपेज साल के मिल रहे हैं तो वो पावर के लिए उपर मिलाते हैं अब वही पानी मैं का म्यूसिपल पार्टी और नगर परिशत में पानी शुद्ध कर लें और सॉलिड वेस्ट को सेग्रिगेट करने के लिए रूप रगेगा गोड़ाउन उपर में रूप टॉप सोल लगा दीजिए सोलर की पावर से एक करोड़ सवा करोड़ का इलेक्ट्रोलाइजर मिलता है अभी हमारे मैंने लॉंच की फैक्ट्री मंगलोर से 90 परसेंट प्रोडक्शन अमरीका जा रहा है और वही इलेक्ट्रोलाइजर पानी में डाल दो तो उससे सोलर सोलर को यूज कर कि गृर्ण हट्रोजन थैर होगा और यह जो मक्के से रा ब्रोकंद रैस से बायोमास से यह जो इथजनॉल बनता है ग्रीन फ्यूइल जो किसानों का है उसका जनरेटर सेट होगा आज ही मुझे मेरे घर पर किर्लोसकर कंपनी को पीछे लगकर मैंने जनरेटर सिट इथेनॉल का लाया है और कल मुझे डॉक्टर सारस्वत जो हम लोग मिथेनॉल जो कोईले से बनता है जो डीजल का अल्टरनेटिव है कल यह उन्हें मुझे जाएक अशोक लेलाना अफ्ट्रक बसेज बना रही है और मिथेनॉल का जनरेटर के लोसकर ने बना दिया है तो वह तो 22 रुपे लिटर है मिथेनॉल और डीजल कितना है 110 रुपे हमारे देश में कोई लाइक वहला पड़ा हुआ है इथेनॉल jy, ऑ्यॉल यी, और इलेक्ट्रिक और गिरीन अध्रोजन यह हमारे देश में हो सकता है हमको सब में प्राइस करना चैहिए ताकि पेट्रोल डीजल देश में ज़रूरत ही नहीं क्यों हम इंक्र करें क्यों प्रदूशन करें और इसलिए ग्रीन है यह तयार करते से मुझे सेट लगता है पास सो बार पर करने के लिए वह हम लोग इथेनॉल के जनरेटर पर चला है जो पासट रुपे साथ रुपे लिटर है ओए दीजल का जनरेटर 110 रुपे डीजल लगेगा और बस उसको भरके अपना किसा नहीं अपने खेत के बाहर एक पंप डाल दे और वहां किसान इधर गेहु चावल भी करेगा उधर हड्रोजन भी बेचेगा तो एकोनोमी में किसाने इतना धन्वान बन जाएगा को उसका जैसे इस्रेयल में है एर कंडिशन बंगला मर्सीडीज गाड़ी लेकर वह अपने गाव और खेत में रहेगा तो क्यों दिल्ली मूंबे क कलकता आएगा जब उसके पास पैसा आगा यह जो 16 लाग करोड का इंपोर्ट इसके 10 लाग करोड किसानों में जाएंगे गरी भी दूर होगी बेरोजगारी दूर होगी कौन के कौन कौन से इथेनॉल बनेगा ब्रोकन राइस से इथेनॉल बनेगा फूड़ ग्रेंस से थेनॉल बनाया है है अब एक घिमा बंबूय करनाटक में 01 Under 2 साल के बाढ विःर में लगाई है कोई कोई arts ने कुछ ने ऐसा बंबू होता है माज laquelle करी बंता है बंबू करी बंता है मामबू से फरनिचिर बंता पूरू से paste teण बंता इंबू से इतनौल बनता है बंबू स होता है जो जलाते राइस ट्रॉ परली तो परली से एक लाख लीटर परड़े इथेनॉल और देड़ सो टन बायो बिटुमिन बन रहा है डाबर अब मैं आपको बता रहा हूं कि हमारे देश में 75 लाख बिटुमिन लगता है पचास लाख तन देश का है वो भी बाहर से आई वे कुरूड का होता है और पचीस लाख तन इंपोर्ट होता है हमारे देश के किसान अगर बायो टेक्नलोजी तो उपयोग करके बायो मास तैयर करेंगे और बायो बिटुमिन बनेगा तो हमारे बिटुमिन पर हो कोई फरक न लगो फ्लेक्स इंजिन का मतलब ऐसा आपको मौल में टोयटो कंपनी के केम्बरी की केम्बरी नाम की गाड़ी थी वो गाड़ी में पेट्रोल डालने के बाद वो इलेक्रिसिटी तैयर करती थी तो 40 टके बिजली पर और साथ टके पेट्रोल पर चलती थी अब टोयटो हमें अब इथेनोल का रेट है साथ रुपे और पेट्रोल का 120 रुपे और बीच में इथेनोल का क्यल्रिक वेलू कम थी तो एक दिन मुझे जानकारी मिली कि रशिया में इथेनोल की क्यलरिक वेलू पेट्रोल के बरावर हुई है तो मैंने रशिय Singh therapist को इंडिया मुला है प कुमार जी को बुला है और प्रेजेंटेशन दिया सब होने के बाद जाते समय मुझे मुझे कहां कि this is a very fantastic idea idea बहुत सुन्दर यह होगा तो चमतकर होगा भी सजार करोड साल का फाइदा होगा देश का इतना अच्छा बड़ा काम है क्योंकि क्यालरी उतना जितना अवरेज प बच्छा है नहीं हुआ तो गाजयर की खालो और खतम कर दो विशेव और आपको ताज्यूब होगा तीन मैने के बाद उन्होंने रिपोर्ट दिया कि यह successful technology भारत सरकार उसको एक्सेप्ट कर रही है जिससे इथेनॉल का एवरेज और पेट्रूल का एवरेज सम होगा अब बचाज, TBS और हीरो ने अब उन्होंने आटो रिक्षा और स्कूटर और मोटर साइकल भी इथेनॉल की बनाई तो शैनवाज जी क्यों पीछे पड़ते हो कि हमारा इथेनॉल लो पूरे बिहार में इथेनॉल के पंप डाल दो देश में और पूरी ये गाड़ी आएगी फ बिटर फिवल और पॉलुशन मुक्त इंपोर्ट सब्स्टिटोड कॉस्ट इफेक्टिव पॉलुशन प्री और इंडिजिनस स्वदेशी